हाय फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम ये तीन कलर्स यूज़ करेंगे जो हमारा पार्ट सिक्स है ग्रैनी स्क्वायर cushion cover जो हम बना रहे हैं। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले हमने जो ये बनाया था ग्रैनी स्क्वायर, इसमें ये रोज़ बनाया था। तो इसकी जो ये दो लेयर्स हमने बनाई थी अंदर वाली, ये ऐसे से हम बनाएँगे और इस कलर से हम बनाएँगे मॉव शेड से। तो थोड़ा हम जल्दी जल्दी बना लेंगे क्योंकि पहले मैंने इसे डिटेल में बताया है आपको फर्स्ट पार्ट में। तो सबसे पहले हम छः चेन्स लेंगे स्लिप not बनाने के बाद, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, इन्हें जोड़ेंगे। फिर एक हम रिंग बना के तीन चेन्स लेंगे जो कि एक डबल crochet काउंट होगा। और इसके अलावा हमने पंद्रह डबल क्रोशेस और बनाने हैं इसी रिंग के अंदर, फिफ्टीन डबल क्रोशेस। तो पहले ये पंद्रह डबल क्रोशेस और बना लेंगे हम। तो हमने पंद्रह और डबल क्रोशेस बनाए, टोटल हमारे सोलह हो गए इन तीन चेन्स को मिला के। और फिर हम यहाँ पे जैसे स्लिप स्टिच से रिंग बनाते हैं वो बनाएँगे। अब नेक्स्ट राउंड के लिए तीन चेन्स लेंगे और एक चेन स्पेस को स्किप करके अगले में एक सिंगल crochet, और आठ बार हमने यही करना है, तीन चेन्स और एक चेन स्पेस को छोड़ेंगे, अगले में एक सिंगल crochet. तो हम आठ बार ऐसे ऐसे तीन चेन्स वाले चेन स्पेसेस बना लेंगे। ये देखिए हमने इसे बना लिया है। इसे फिर से यहाँ पे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करके एक चेन लेंगे, फिर से स्लिप स्टिच बनाएँगे ऐसे इस चेन के अंदर। अब जो अगला चेन स्पेस है इसमें हम पांच डबल क्रोशेज बनाएंगे, फाइव डबल क्रोशेज, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच डबल crochet बनाने के बाद जो अगला चेन स्पेस है इसमें हम एक सिंगल crochet बनाएंगे, फिर अगले चेन स्पेस में पांच डबल क्रोशेस। तो ऐसे चार बार हमारे ये पांच डबल क्रोशेस बनेंगे, four times five double crochets का शेल हम बनाते जाएंगे। तो अब ये हम पहले बना लेते हैं, फिर आपको और समझ में आएगा। देखिए हमने इस तरह से ये चार शेल्स बना लिए हैं। फिर से इन्हें बैक साइड पे जैसे जोड़ रहे थे वैसे जोड़ेंगे। यहाँ पे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे, एक चेन लेकर हम ये देखिए जो सिंगल crochet था यहाँ तक आएंगे पहले, इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करके चार चेन्स लेंगे, ज़्यादा लूज नहीं लेंगे। एक, दो, तीन, चार, फिर इस चेन स्पेस में सिंगल crochet बनाएंगे, फिर चार चेन्स, फिर ऐसे तो हमने आठ बार ये चार चेन्स और एक सिंगल crochet बनाते हुए ये वाला राउंड कंप्लीट करना है। ये देखिए आठ बार हमने ये चार चार चेन्स ली है। अब इसे फर्स्ट वाला ये जो स्लिप स्टिच था इससे ज्वाइन करने के बाद दो चेन्स लेंगे और इस चेन स्पेस में एक स्लिप स्टिच बनाएंगे ऐसे पहले। अब जो अगला चेन स्पेस है इसमें हमने सात डबल crochet बनाने हैं, seven double crochets, one, टू, तो पहले ये सात बना लेंगे। ये देखिए सात डबल crochet बनाए, अगले चेन स्पेस में एक सिंगल crochet, फिर अगले में सात, तो फिर से हमारे ये चार शेल्स बनेंगे सात सात डबल क्रोशेज के। तो फिर से हम यहाँ पे सात डबल crochet लेंगे, सेवन डबल क्रोशेज। तो ये वाला राउंड हम ऐसे कंप्लीट कर लेते हैं। सात डबल crochet, सिंगल crochet, सात डबल crochet, सिंगल crochet, तो ये कर लेते हैं पहले। तो हमने सात सात डबल crochet वाले भी चार शेल्स बना लिए। और फिर इसे हम इस पॉइंट पे बैक साइड से इस तरह से स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे और फिर एक चेन लेकर हम देखिए ये जो हमारा सिंगल crochet था पुराना, इसके ऊपर आएंगे ऐसे। अब यहाँ से हम पांच चेन्स लेंगे, लेकिन ज़्यादा लूज नहीं लेनी है, चेन फाइव, और फिर एक सिंगल crochet बनाएंगे यहाँ पे। फिर से पांच चेन्स लेंगे, एक दो तीन चार पाँच, और फिर इसमें एक सिंगल crochet. तो पांच चेन और एक सिंगल crochet, फिर से ये राउंड हम बना लेंगे, आठ बार ये बनेगा। ये देखिए आठ बार हमने ये जो है पांच चेन बनाई, लेकिन टाइट टाइट बनाइएगा, लूज नहीं रखनी है। फिर इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। अब इस चेन स्पेस में पहले एक स्लिप स्टिच बनाएंगे, तीन चेन्स लेंगे। अब इसमें हमने चार बार ट्रेबल्स बनानी है, यानी दो बार धागा लपेटेंगे, एक दो तीन चार, चार ट्रेवल्स हमने बनाए। अब फिर से तीन चेन्स लेंगे, एक दो तीन, और इसी चेन स्पेस में एक इस तरह से सिंगल crochet बनाएंगे। अब अगले चेन स्पेस में पहले एक सिंगल crochet, फिर तीन चेन्स, एक दो तीन, और फिर जैसे हमने ये किया है, ये पेटल बनाई, वैसे ही यहाँ पे बनाएंगे, यानी चार ट्रेवल्स बनेंगे, फिर से तीन चेन्स। तो ऐसे हमने ये आठ बार करना है, आठों चेन स्पेसेस में हमने ये इस तरह की पेटल्स बनानी है। थोड़ा सा फास्ट कर लेते हैं। देखिए चार बार हमने ये ट्रेबल्स बनाने थे, एक दो तीन और ये चार। और फिर तीन चेन्स, एक दो तीन और एक सिंगल crochet. तो बाकी जो हमारे ये चेन स्पेसेस है, इनमें भी हम ये वाली पेटल्स बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने ये जो है सारी पेटल्स बना के इस धागे को अंदर वीव इन कर लिया है। अब ये देखिए यहाँ से हम crochet हुक इंसर्ट करेंगे, जो हमारी कहीं से भी आप कर सकते हैं, लेकिन जो कॉर्नर है एक पेटल का वहां से। अब ये ग्रीन कलर का धागा लेंगे, स्लिप not बनाएंगे, ऐसे निकाल के चार चेन्स लेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये हमारा एक ट्रेवल crochet काउंट होगा। अब हम तीन चेन्स लेंगे गैप के लिए और फिर अगला जो कॉर्नर है इसी पेटल का, ये वाला, यहाँ पे हम एक ट्रेवल बना लेंगे, एक, दो और फिर ये, तो ये ट्रेवल बना। अब फिर तीन चेन्स लेंगे और अगला जो ट्रेवल है देखिए हमने कहाँ पे बनाना है, ये हमारा कॉर्नर बनेगा। तो ये जो बीच में है हमारे, ये देखिए ये स्टिच, इसे उठाएंगे, जो मिडल वाला स्टिच है हमारी इस पेटल का, यहाँ से, और यहाँ पे हमने लीफ बनाना है तो उसके लिए हम पहले इतना ही बनाएंगे इसे दो बार, फिर धागा लपेटेंगे, फिर से इसे दो बार ही बनाएंगे, पूरा नहीं कंप्लीट करेंगे ट्रैवल को, एक दो, फिर से एक बार दो बार धागा लपेटा, एक दो। अब जब हमने ये तीन बार कर लिया यानी तीन ट्रेवल्स का ये क्लस्टर बन गया। अब तीन का हम एक बनाकर फिर दो चेन्स लेंगे और फिर से इसी पॉइंट में एक बार फिर से यही लीफ हम बनाएंगे, यानी कि एक बार ट्रेवल बनाया आधा, फिर एक बार और बनाएंगे से, फिर एक बार और, फिर तीन हो गए। अब इन तीन का एक करके इन्हें सिक्योर करेंगे, फिर दो चेन्स लेंगे, एक बार और हम ये लीफ बनाएंगे। तो थोड़ा फास्ट अब बना लेते हैं, एक, दो, तीन, फिर इन तीन का एक और सिक्योर करने के बाद तीन चेन्स, एक दो तीन, और फिर जो ये चीज़ यहाँ पे बनी है ये यहाँ पे बनेगी, यानी पहले एक कॉर्नर के ऊपर ट्रेवल बनेगा, फिर तीन चेन्स, एक दो तीन, फिर अगले कॉर्नर के ऊपर ट्रेवल बनेगा ऐसे, फिर तीन चेन्स, एक दो तीन, और फिर इस वाली जो ये पेटल है इसके फिर से बीच में हमने जैसे कॉर्नर उस तरह बनाया है, पहले ये हुक इंसर्ट कर लेते हैं ऐसे, ये देखिए। फिर से हमने लीफ बनाने के लिए इनकम्प्लीट ट्रेवल्स बनाने हैं तीन, एक दो और ये तीन।
और यही चीज़ हमने यहाँ पे बनानी है, यानी एक एक जो है पेटल उस पर हम ये बीच में ये लीफ बनाएंगे और एक एक पेटल के ऊपर हम ये दो ट्रेबल्स बनाते हुए ये राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। अब ये देखिए इस तरह से हमारा ये राउंड कंप्लीट हो गया है। एक, दो, तीन और ये चार हमारे कॉर्नर्स में लीव्स बन गए हैं और ये दो दो हमारे ये ट्रेबल्स बने हैं। अब फिर जो हमने ये चार चेन्स ली थी स्टार्टिंग में ट्रेबल बनाने के लिए, उसके ऊपर से हम इसे ऐसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे और इस धागे को यहीं पे काट लेंगे। तो ये धागा काट के हमने फिनिश कर लिया है और अब हम ये लेवेंडर कलर यूज़ करेंगे। देखिए जो ये हमारा स्क्वायर का कॉर्नर है, इसके ऊपर ये जो बीच वाली पत्ती है, दो दोनों तरफ चेन्स बनी है। जो इस तरफ वाली चेन है इसमें से हम हुक को इंसर्ट करेंगे पहले एक स्लिप not बनाते हुए, फिर तीन चेन्स ले लेंगे इस तरह से, वन टू थ्री, तीन चेन्स ली, ये एक डबल crochet काउंट होगा। अब ये जो हमने बीच में चेन्स ली थी इनके ऊपर हम तीन डबल क्रोशेज बनाएंगे, एक, दो, तीन। तो टोटल ये हमारे चार डबल क्रोशेज हो गए इसको मिलाकर। अब एक डबल crochet बनाएंगे हम इसके ऊपर, ये जो हमने पत्ती बनाई थी इसके ऊपर एक डबल crochet बनाया। अब ये जो चेन्स है इनमें हम चार डबल क्रोशेज बनाएंगे, four double crochets, one two three four, और एक डबल crochet बनाएंगे हम इसके ऊपर ऐसे। तो देखिए चार बनाए, फिर एक बनाया, फिर चार बनाए, फिर एक बनाया, अब फिर चार बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर एक बनाएंगे यहाँ पे इसके ऊपर, फिर चार बनाएंगे। थोड़ा फास्ट बना लेते हैं अब। दो, तीन, चार। उसके बाद अब इस पेटल के ऊपर जैसे इधर हमने एक बनाया है तो इस तरफ भी एक बनेगा डबल crochet. और फिर यहाँ पे देखिए ये हमने तीन बनाए थे इस तरफ, तो इस तरफ भी तीन बनेंगे, एक जो ये चेन्स है इनके ऊपर, दो, तीन, और एक डबल crochet बनेगा हमारा। ये देखिए बीच वाली जो है हमारी कली, इसमें दो दोनों तरफ चेन्स है, इस तरफ एक डबल crochet बनेगा ऐसे। और यहाँ तक हमारे ये ट्वेंटी फोर, चौबीस हमारे डबल क्रोशेज हुए हैं। अब हम यहाँ पहले कॉर्नर बनाएंगे चार चेन्स लेकर, चार चेन्स ली। अब देखिए जैसे ये साइड हमारी बनी है, बिल्कुल अब हमने यहाँ से शुरू करते हुए ये साइड इधर भी बनानी है। थोड़ा सा स्टार्ट करना बताऊंगी। जैसे हमने फिर से इस पेटल की दूसरी तरफ से स्टार्ट किया था, इस चेन के ऊपर से ऐसे, फिर यहाँ पे एक डबल crochet बनाएंगे। उसके बाद तीन बनाए थे हमने यहाँ पे, ये देखिए, तो ये तीन अब यहाँ पे बनेंगे। तो जब हम इस तरह भी ऐसे ही बनाएंगे जितने उस तरह बनाए हैं, तो फिर यहाँ पे हमारे चौबीस यानी ट्वेंटी फोर जो है वो डबल क्रोशेज बन जाएंगे। यहाँ पे हमारा एक ही बनना है इसके ऊपर, और फिर चार एक चार एक करके बनाएंगे तीन बार ऐसे, और उसके बाद चार एक चार एक करते हुए बनाएंगे। और फिर यहाँ पे हमने एक बनानी है, तीन और फिर एक, और फिर चार चेन्स लेकर एक, फिर तीन, फिर एक, और फिर चार एक चार एक। तो होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। तो इस तरह से अब हम ये वाला राउंड पहले कंप्लीट कर लेंगे। दो चारों तरफ हमारे चौबीस चौबीस डबल क्रोशेज बनेंगे, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर, और चार चार चेन्स के कॉर्नर्स बन जाएंगे। ये देखिए हमने इस तरह से ये चारों साइड्स बनाई हैं और चौबीस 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 हमारे इस तरह से डबल क्रोशेज बने हैं। और लास्ट में भी हमने ये चार चेन्स बनानी है क्योंकि ये वाला कॉर्नर अभी हमने बनाया नहीं था। और जो ये देखिए शुरू की चेन्स है इसके ऊपर हम इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करेंगे, फिर तीन चेन्स लेंगे, एक दो तीन, और फिर एक एक डबल crochet हम, ये देखिए एक डबल crochet यहाँ पे बनना है, ध्यान से ये इसी के ऊपर बनना है एक, ताकि हमारे कम ना हो। तो सॉरी, इस तरह से एक दो, तो ये जो चौबीस है इनके ऊपर पहले हम चौबीस डबल crochet इस तरह से ही बना लेंगे। यहाँ तक पहले एक एक करके बना लेते हैं। ये हमने एक एक डबल crochet बना लिया है। अब जैसे हम बाकी ग्रैनी स्क्वायर्स में कर रहे थे, कॉर्नर पे हम तीन डबल crochet बनाएंगे, एक दो तीन, और क्योंकि ये लास्ट राउंड है इसलिए हम यहाँ पे तीन चेन्स लेंगे। पहले हमने चार ली थी, इस बार तीन लेंगे और फिर तीन डबल क्रोशेज हम इसी चेन स्पेस में या कॉर्नर में बना लेंगे। उसके बाद इस तरफ भी हमने एक एक डबल crochet जो है इनके ऊपर बना लेना है ऐसे। तो होप ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी। ये वाला राउंड हम ऐसे ही बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। एक एक सबके ऊपर बनेगा और तीन इस तरफ और तीन कॉर्नर के इस तरफ बनते जाएंगे। तो पहले इस राउंड को यहाँ तक बना लेते हैं क्योंकि आपको मैं बताऊंगी यहाँ पे भी हमने क्या करना है। तो देखिए लास्ट राउंड भी हमने यहाँ तक बना लिया है। ये जो हमने तीन डबल crochet बनाए और तीन चेन्स ली, अब इस तरफ के भी तीन डबल crochet बनाना नहीं भूलिएगा, इसलिए मैंने आपको ये कहा था कि लास्ट कॉर्नर में आपको बताऊंगी कैसे हमने करना है, क्योंकि कई बार हम लोग ये तीन डबल crochet इस तरफ के बनाना भूल जाते हैं। सॉरी, अब मैं धागा पहले ही काट चुकी थी। ये देखिए अब इसे हम यहाँ पे स्लिप स्टिच से ज्वाइन करके फिर इस धागे को काट लेंगे और फिनिश कर लेंगे क्योंकि हमारा ये जो है ग्रैनी स्क्वायर बनकर कंप्लीट हो चुका है। तो ऐसे हमने पांच ग्रैनी स्क्वायर बनाने हैं, पांच कुशन्स के लिए, एक के लिए एक ये यूज़ होगा। तो आप भी बना लीजिएगा। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thank you.